नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, हाल ही में sweden की तरफ से एक ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही है जिसने भारत की साम दाम दंड भेद की नीति को हिलाकर रख दिया है, क्योंकि भारत अपने tejas fighter jet की डील करने ही जा रहा था, लेकिन sweden ने इस डील में अपनी टांग अड़ाकर भारत का सारा खेल ही बिगाड़ दिया है, जिस वजह से भारत का tejas इस वक्त बड़ी मुसीबत में फंस चुका है। अब पूरी खबर बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप प्लीज इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, आपको याद होगा आज से कुछ दिन पहले हमने आपको ये खबर दी थी कि philippines चाइना से निपटने के लिए अपनी वायुसेना के लिए चौदह लाइट वेट कैटेगरी के फाइटर जेट खरीदना चाहता है और इसके लिए philippines की सरकार ने अपनी तरफ से एक ऑफिशियली tender भी निकाला है और इस tender को पाने के लिए भारत ने भी साम दाम दंड भेद की नीति अपनाते हुए philippines को ब्रह्मोस एनजी के साथ तेजस मार्क वन ए खरीदने का ऑफर दे दिया था। और इस ऑफर के साथ साथ भारत ने philippines को ये भी प्रॉमिस किया कि अगर philippines ने भारत को ये tender दे दिया तो भारत philippines में tejas की लोकल मैन्युफैक्चरिंग को भी सपोर्ट करेगा, जिसके लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड philippines में philippines की एरोनॉटिक डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन एजेंसी के साथ मिलकर अपनी एक असेंबली लाइन सेटअप करेगी और जो भी तेजस मार्क वन ए philippines को दिए जाएंगे वो सभी tejas इसी असेंबली लाइन के जरिए philippines में ही बनाए जाएंगे, जिससे philippines की कंपनीज को फाइटर जेट बनाने का एक्सपीरियंस भी मिलेगा और वहां पर फाइटर जेट मैन्युफैक्चरिंग का एक नया एनवायरनमेंट भी क्रिएट किया जा सकेगा। और ये ऑफर philippines की अथॉरिटीज को इतना ज्यादा पसंद आया था कि उनकी तरफ से इस डील को फाइनल करने तक की बातें शुरू हो गई थी और ऐसा कहा जा रहा था कि ये डील किसी और को नहीं बल्कि केवल और केवल भारत को ही मिलेगी। लेकिन ऐन मौके पर sweden ने एंट्री मारकर भारत की बनी बनाई बातचीत को बिगाड़ कर रख दिया है। दरअसल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर इस आर्टिकल को ध्यान से देखिए, जिसमें ये बताया गया है कि sweden का जो फाइटर जेट है जिसका नाम Gripen है, उसे बनाने वाली कंपनी Saab ने भी philippines के इस tender में पार्टिसिपेट करने का फैसला किया है। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि ये तो एक tender है, इसमें तो कोई भी पार्टिसिपेट करे तो इससे हमें फर्क क्या पड़ता है। जी हाँ, tender में पार्टिसिपेट करने से भारत को कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि इस tender में Saab ने भारत का ऑफर चुराकर philippines को भारत की ही तरह लोकल मैन्युफैक्चरिंग करने का वादा कर दिया है, जिस वजह से भारत के बने बनाए पॉइंट्स यहाँ पर कट चुके हैं। क्योंकि वैसे तो tejas और Gripen आपस में एक बड़े कॉम्पिटिटर है, लेकिन Gripen के पास ये प्लस पॉइंट है कि अभी तक Gripen को कई देशों ने खरीदा हुआ है, जिस वजह से Gripen का ट्रस्ट फैक्टर काफी ज्यादा मजबूत है, जबकि tejas को अभी तक कोई भी खरीदार नहीं मिला है और किसी को भी tejas की खासियत और खामियों के बारे में ज्यादा कुछ पता भी नहीं है। इसलिए tejas अभी तक अपने ऊपर उस लेवल का विश्वास कायम नहीं करवा पाया, जिस वजह से भारत जब भी किसी देश को तेजस ऑफर करता है तो सामने वाला देश एक बार को हिचकिचा जाता है और ऊपर से तेजस साइज के मामले में, पेलोड कैपेसिटी के मामले में, सेंसर और एवियोनिक के मामले में और तो और टेक्नोलॉजी के मामले में भी Gripen से थोड़ा पीछे रह जाता है। और यही वजह है कि जैसे ही sweden ने अपना Gripen philippines को ऑफर किया, वैसे ही philippines ने फाइनल नेगोशिएशन की बातचीत भारत से छोड़कर sweden के साथ स्टार्ट कर दी है। और ये पहली बार नहीं है जब sweden का Gripen भारत के तेजस पर भारी पड़ा हो, इससे पहले भी ऐसा हो चुका है, क्योंकि पिछले साल मलेशिया के tender में भी फाइनल राउंड तक जाने के बाद ट्रस्ट इशू के चलते तेजस हार गया था और Gripen जीत गया था। हालांकि भारत के पास अभी भी एक ऐसा मौका है जिसमें भारत का तेजस Gripen को हरा सकता है और वो है प्राइस। दरअसल ऐसा कहा जा रहा है कि एक Gripen के लिए sweden ने philippines से पिचासी मिलियन डॉलर्स की मांग की है और भारत ने एक तेजस के लिए तिरालीस मिलियन डॉलर्स की। और philippines का बजट अभी फिलहाल के लिए थोड़ा कम है, इसलिए philippines sweden से Gripen की कीमत को कम करने की मांग कर रहा है, जिसके लिए sweden फिलहाल के लिए तैयार नहीं है। और अगर philippines और sweden के बीच प्राइस को लेकर कोई समाधान नहीं निकला तो ये डील अभी भी भारत के हाथों में ही आ सकती है। बस जरूरत है कि भारत पेशेंस के साथ अपना प्रपोजल आगे भेजे और philippines की सभी डिमांड्स को पूरा करता रहे। वैसे आपको क्या लगता है, इस केस में भारत को अपनी कोशिश कायम रखते हुए philippines के साथ तेजस के एक्सपोर्ट को लेकर टच में रहना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले ASV Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।